हेलो दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है कि मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से शिक्षा और रोजगार से जुड़ी पल पल की अपडेट देते रहता हूं। विष्णुदेव कैबिनेट की महत्वपूर्ण जो बैठक है 2 जनवरी को होने जा रहा है। जी हाँ, विष्णु कैबिनेट की मीटिंग 2 जनवरी को होने वाली है और इस मीटिंग में कई महत्वपूर्ण फैसलों पर मुहर लग सकती है। हम इस वीडियो में बात करेंगे कि किन किन फैसलों पर कैबिनेट मीटिंग जो कि 2 जनवरी को होने वाली है उसमें मुहर लग सकती है। साथ ही साथ मैं बात करूंगा कुछ भर्तियां आई हुई है उस पर मैं इस वीडियो में बात करूंगा। जो साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। यहाँ पर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है, ये एन डब्ल्यू न्यूज के माध्यम से ये प्रकाशित हुआ है। CG cabinet meeting को लेकर इस न्यूज में प्रकाशित किया गया है कि विष्णुदेव साय की कैबिनेट पर अहम बैठक कल होने वाली है, अर्थात 2 जनवरी को ये अहम बैठक होने वाली है जिसमें कुछ मुद्दों पर मुहर लग सकती है। आखिर वो कौन-कौन से मुद्दे हैं जिस पर कैबिनेट मीटिंग में मुहर लगने वाली है? तो देखिए, विष्णुदेव साय की कैबिनेट की अहम बैठक नए साल में 2 जनवरी को होने जा रहा है। इस बैठक में अर्थात साय कैबिनेट की ये पहली प्रस्तावित बैठक होगी। हालांकि आप सभी जान रहे हैं साथियों, दो बैठक ऑलरेडी हो चुकी है जिसको हम संक्षिप्त बैठक मानते हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री और दो डिप्टी सीएम की मौजूदगी में जब पहली कैबिनेट मीटिंग हुई थी जिसमें 18 लाख गरीबों को पक्का मकान देने जैसे वादे पर वहां पर मुहर लगी थी। उसके बाद जब दूसरी बैठक हुई उसमें अनुपूरक बजट को भी मंजूरी प्रदान की गई थी। अब सभी मंत्रियों के बंटवारे के बाद ये जो 2 जनवरी को होने वाली जो मीटिंग है, कैबिनेट मीटिंग है, यह मंत्रिमंडल के बंटवारे के बाद पहली कैबिनेट मीटिंग है और इसमें माना जा रहा है कि इस कैबिनेट मीटिंग में मोदी की गारंटी और मिशन हंड्रेड डे को लेकर जो है अहम चर्चा हो सकती है। मोदी की गारंटी कहने का तात्पर्य है जो वादा भाजपा की सरकार द्वारा किया गया था, चुनावी घोषणा पत्र की गई थी, उसी घोषणाओं को पूरा करने पर बल जो है भाजपा की सरकार द्वारा किया जाने वाला है। साथ ही साथ मिशन हंड्रेड डेज को लेकर भी चर्चा होगी। इसके अलावा सीजीपीएससी में जो घोटाले हुए थे उनकी सीबीआई जांच पर भी कैबिनेट मीटिंग में हरी झंडी मिल सकती है और साथ ही साथ कुछ अन्य महत्वपूर्ण फैसले भी है जिस पर इस कैबिनेट मीटिंग में मुहर लग सकती है। इसके अलावा किसान भाइयों के लिए भी खुशखबरी हो सकती है, खुशखबरी मिल सकती है, क्योंकि धान खरीदी की जो तारीख है उसमें भी जो है बढ़ोतरी देखने को मिल सकता है कल जो कैबिनेट मीटिंग होगी उसमें लेकर। इसके अलावा कुछ और जो है समग्र शिक्षा के अंदर भर्ती आई हुई है, मैं उस पर बात करता हूँ। ये जो समग्र शिक्षा की कैबिनेट, देखो कैबिनेट मीटिंग के बाद समग्र शिक्षा के अंदर आपका भर्ती आई हुई है जो कि वॉक इंटरव्यू के माध्यम से होना है और ये कितने पदों के लिए आई है स्पेशल एजुकेटर की भर्ती, तो मैं आपको बता दूं, देख सकते हो यहाँ पर थेरेपिस्ट की भर्ती है, एक पद अनारक्षित के लिए है। न्यू स्पेशल एजुकेटर में विकासखंड दंतेवाड़ा के लिए है, एक पद है विकासखंड गीदम के लिए, एक पद है विकासखंड कुआकोंडा के लिए और एक पद है विकासखंड कटे कल्याण के लिए। अलग अलग जो है वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी और तमाम जो पद आए हुए हैं वो अनारक्षित के लिए ही आए हुए पद हैं। योग्यता पर मैं यहाँ बात कर लूँ तो थेरेपिस्ट के जो पद हैं स्पीच या फिजियोथेरेपिस्ट के, उसके लिए फिजियोथेरेपिस्ट पद के लिए शासकीय बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपिस्ट की डिग्री आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा न्यू स्पेशल एजुकेटर जैसे पद की मैं बात करूं जिसके लिए बीस हज़ार रुपये प्रति माह आपको दिया जाएगा, तो स्नातकोत्तर होना चाहिए और बीएड भी आपके पास होना चाहिए। तो देखिए इसमें स्नातकोत्तर प्लस बीएड होना चाहिए। विशेष शिक्षा में यदि आपने सामान्य शिक्षा से बीएड कर रखा है तो दो साल का डिप्लोमा भी आपको विशेष शिक्षा में जरूरी है और बीस हज़ार रुपये प्रति माह आपको इसके लिए वेतन मिलेगा। तो इसके लिए भी अलग अलग जो है तारीख निर्धारित किया जा चुका है। देख सकते हो थेरेपिस्ट के पद के लिए 10 जनवरी 2024 को इंटरव्यू होना है और बाकी जो न्यू स्पेशल एजुकेटर के जो पद हैं शेष पद, तो इन शेष पदों के लिए 11 जनवरी को अर्थात 10 और 11 जनवरी को इन दो दिन जो है वॉक इन इंटरव्यू होगा और वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से आपका जो चयन है वो किया जाएगा। ठीक है, आरक्षण से संबंधित जानकारी आपको ऑफिशियल इस पीडीएफ से मिलेंगी, आप बिल्कुल वहां पर देख पाओगे। आवेदन के साथ आपको दो लिफाफा और स्वयं का पता लिखा हुआ दस रुपये के डाक टिकट लगा हुआ आपको करना होगा सबमिट। अब कब तक आप आवेदन करेंगे तो वॉक इन इंटरव्यू को पहले आप समझिए। ठीक है, इसका आप कंप्लीट डिटेल आपको दंतेवाड़ा के ऑफिशियल साइट से मिलेंगी। थेरेपिस्ट पद के लिए दस तारीख और न्यू स्पेशल एजुकेटर के लिए ग्यारह तारीख को वॉक इन इंटरव्यू होना है साथियों। ठीक है, तो अवसर अच्छा है, यदि आप बिल्कुल इंटरव्यू में शामिल होना चाहते हैं तो आप इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। और और तमाम जो जानकारी यदि आपको चाहिए तो आप बिल्कुल जो है दंतेवाड़ा के ऑफिशियल साइट में आप सर्च कर सकते हो और पूरा इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। चलिए इस वीडियो में इतना ही साथियों, जय हिंद।